गुड मॉर्निंग बच्चों, एक बार फिर आपका स्वागत है आपके अपने चैनल में। और ये कक्षाएँ आपके लिए बिल्कुल फ्री प्रोवाइड की जाती हैं और इस चैनल पे सभी विषयों के आपको वीडियो मिल जाएंगे, कक्षा 1 से लेके और 18 10 जो भी है, तो वीडियो ये पूरा देखें। आज का वीडियो हम लेके आए हैं हमारा परिवेश कक्षा 5 की किताब है, ये परिषदीय विद्यालय में चलने वाली। तो उससे एक चैप्टर है सिक्सटीन सोलह, बीज ही बीज। तो कक्षा 5 वाले सभी बच्चे इस पाठ के लिए देखेंगे। और दूसरी बात, जो यूपी टेट व सी टेट की तैयारी कर रहे हैं वो भी इस पाठ को ध्यानपूर्वक पढ़ें, देखें, जिससे कि क्योंकि यूपी टेट सी टेट में इसमें से अवश्य एक दो प्रश्न जरूर आता है, एक दो नंबर का। तो वीडियो को पूरा देखें तभी समझ में आएगा। और आगे वीडियो देखने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे कि आपको आने वाले वीडियो की जानकारी सबसे पहले प्राप्त हो जाए, और बेल आइकन प्रेस कर लें। वीडियो लाइक व शेयर जरूर करें। अब चलते हैं पाठ पढ़ते हैं। पाठ क्या है इस पाठ में, बीज ही बीज। अपने आसपास पेड़ पौधों पर लगे आम, अमरूद, बेर, टमाटर, पपीता, मटर, इमली आदि फलों व सब्जियों को देखें। इनमें बीज, बीज इंग्लिश में सीड कहते हैं इसके लिए, होते हैं। क्या सभी फलों में समान संख्या में बीज हैं? कुछ फल जैसे आम, बेर, जामुन में एक बीज होता है, जबकि इमली, पपीता, अमरूद, टमाटर आदि में अनेक बीज पाए जाते हैं। तो आगे चलते हैं। ये बीज देख रहे हैं आप स्क्रीन पे डिस्प्ले दिखाई पड़ रहा है, ये इसमें जो है अनेक बीज वाले हैं और ये एक बीज वाले फल हैं। इसमें आप देख सकते हैं अमरूद है, टमाटर है और ये इमली है और ये इसमें अखरोट है। ये एक बीज वाले हैं, ये अनेक बीज वाले। तो एक बीज वाले और अनेक बीज वाले फलों का नाम दी गई तालिका में लिखना है। ये तालिका हमें बनाने हैं, अपनी कॉपी बना लेंगे, अनेक बीज वाले फल और एक बीज वाले फल। इसके बाद चर्चा करते हैं। कुछ फल एक बीज वाले और कुछ अनेक बीज वाले होते हैं। इन्हीं बीजों के दाने को बो कर पुनः इनकी फसल पैदा की जाती है। धान, मक्का, गेहूं, चना आदि की फसल पैदा करने के लिए उनके दाने मिट्टी में बोए जाते हैं। अनाज के वे दाने जिनका प्रयोग अगल अगली फसल उगाने के लिए किया जाता है बीज कहलाते हैं। बीज का भंडारण उचित ढंग से करना चाहिए, नहीं तो ये खराब भी हो सकते हैं। क्या आप जानते हैं कि बीज कैसे खराब हो जाते हैं? आइए देखें और समझें। चूहे, घुन व अन्य कीट बीजों को खराब कर देते हैं। जब किसान इन बीजों को खेत में बोया बोता है तो जो बीज अच्छे होते हैं वो ही अंकुरित हो जाते हैं और खराब होते हैं वो अंकुरित नहीं होते हैं। अच्छे और खराब बीज की पहचान कैसे करते हैं, सोचिए और बताइए कैसे पहचान करेंगे। ये पहचान का तरीका होता है। खराब बीजों की पहचान कैसे करेंगे, आओ करें और समझें। आधा गिलास पानी लें, इसमें कुछ सेम के बीज डालें, क्या देखते हैं?
खराब बीज ऊपर पहुंच जाते हैं और अच्छे बीज नीचे बैठ जाते हैं। आइए दूसरा उपाय, दूसरा प्रयोग देखते हैं। दो कटोरियां लें, दोनों कटोरियों में पानी से भीगी हुई रुई रखें। पहली कटोरी में सेम के बीज रखें जो गिलास के पानी में तैर रहे थे, ठीक है। दूसरी कटोरी में सेम के बीज रखें जो पानी के नीचे डूब गए थे। इसके बाद क्या होता है, दो दिन बाद दोनों कटोरियों के बीच बीजों को देखेंगे। क्या देखते हैं, आपने देखा गिलास के पानी में कुछ बीज ऊपर तैर रहे हैं, ये खराब बीज है। कुछ बीज पानी में नीचे डूब गए हैं, ये अच्छे परिपक्व बीज हैं। यही बीज ही अंकुरित होते हैं। हमारे देश में अच्छे व परिपक्व बीज पैदा करने की दिशा में काफ़ी प्रगति हुई है। अब पानी में डालने पर जो बीज ऊपर आ जाते हैं वे खराब बीज होते हैं और खराब बीज अंकुरित नहीं होते हैं। अच्छे बीज, परिपक्व बीज ही अंकुरित होते हैं, कुछ बीज नष्ट भी हो जाते हैं। अब बीजों की संरचना कैसी होती है ये इंपॉर्टेंट है, ये देखते हैं। चलिए बीजों को बाहर और अंदर से देखकर इसको जांचें परखें। ये बीज, बीज चोल कहते हैं इसको, बीज चोल, और ये भ्रूण, ये अंदर वाला भाग होता है। भीगे हुए चने या सेम का बीज लें, इनके बाहरी आवरण बीज चोल यानी सीड कोट को सावधानी से हटाएं। क्या देखते हैं कि दो हल्के पीले रंग के संरचनाएं दिखाई पड़ेंगी, इन्हें बीज पत्र कहते हैं। ये आप देख रहे हैं जो अंदर इसमें दाने निकलते हैं उसको हम बीज पत्र कहते हैं। इसके बाद दोनों बीज पत्रों को खोलने पर जो संरचना दिखाई देती है उसे भ्रूण कहते हैं। इसका निचला सफेद भाग मूलांकुर तथा ऊपरी नुकीला भाग प्रांकुर कहलाता है। ये इंपॉर्टेंट है। इसका जो है जो निचला सफेद भाग होता है उसे मूलांकुर कहते हैं और जो ऊपरी नुकीला भाग होता है उसे प्रांकुर कहते हैं। ये नोट कर लेंगे। इसे भी जाने, मूलांकुर से जड़ तथा प्रांकुर से तना बनता है। ये नोट कर लेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अंकुरित बीज के ये भाग बीज पत्रों से अपना भोजन प्राप्त करते हैं। बीजों का अंकुरण कैसे होता है ये आप देखते हैं। आपने अपने घरों में धान, गेहूं, सेम, चना, मटर आदि के बीज को देखा है? क्या आपने इसमें कभी अंकुरण होते हुए देखा है? इनमें अंकुरण कब और कैसे होता है? बीजों के अंकुरण के लिए आवश्यक परिस्थितियां क्या होती हैं वो इसमें देखेंगे। एक बीकर या गिलास में दो तिहाई भाग उबालकर ठंडा किया हुआ पानी लें जिसमें पानी में घुली वायु निकल जाए। सेम के तीन अच्छे बीजों को चित्र की भांति किसी लकड़ी या प्लास्टिक की पट्टी पर धागे से बांधें। इसका क्या होगा, पानी की सतह पर तेल की कुछ बूंदें डालें। पानी की सतह पर तेल डालने पर पानी का बाष्पन नहीं होगा और बाहर की वायु पानी में घुल नहीं पाएगी। यदि हम पानी के ऊपर तेल डाल दें तो जो वायु पानी का बाष्पन रुक जाता है और शेष बाहर की वायु उसमें पानी में नहीं घुल सकती। ये बात नोट कर लेंगे। प्रतिदिन क्या करेंगे, इसका निरीक्षण करते हुए बीजों में हो रहे बदलाव को लिखेंगे। पहला दिन, दूसरा दिन, तीसरा दिन और चौथा दिन, ये बात सब लिखेंगे, देखेंगे क्या इसमें बदलाव हो रहा है। अब आगे चलते हैं, सोचिए और बताइए, पट्टी में सबसे नीचे बंधा बीज अंकुरित हुआ? यदि हाँ तो क्यों, यदि नहीं तो क्यों?
पट्टी में सबसे ऊपर वाली बीज बदा बीज अंकुरित हुआ, तो यहाँ तो क्यों, यदि नहीं तो क्यों। पट्टी के बीच में बदा बीज अंकुरित हुआ, तो यहाँ तो क्यों, ना। ये एक प्रश्न है, ये देखेंगे। बीच बा अब देखते हैं बीच वाला बीज ही अंकुरित क्यों हुआ। बीच वाले बीज को हवा, पानी व उचित ताप तीनों प्राप्त हुए हुआ, इसलिए ये अंकुरित हुआ। सबसे नीचे वाले बीज को पानी तो मिला परंतु हवा व उचित ताप नहीं मिलने से ये अंकुरित नहीं हुआ। पानी में लगातार रहने के कारण ये खराब भी हो गया। सबसे ऊपर वाले बीज को हवा व उचित ताप तो मिला परंतु पानी नहीं मिलने से ये अंकुरित नहीं हुआ। ये था कारण। अब ये देख रहे मूलांकर, इसके बाद बीज का अंकुरण ऐसे होता है और जड़ ये बनती है, तना ये बनता है, पत्ती ये बनती है। इसके बाद क्या पढ़ते हैं, बीज से नन्हे पौधे नवोद्भिद का बनना बीज का अंकुरण कहलाता है। ये नोट कर लेंगे बात, पॉइंट है ये कि बीज से नन्हे पौधे नवोद्भिद का बनना बीज का अंकुरण कहलाता है। बीजों के अंकुरण के लिए हवा और पानी तथा उचित ताप आवश्यक है। भिन्न भिन्न पौधों को उगाने के लिए भिन्न भिन्न परिस्थितियां तथा जलवायु आवश्यकता होती है।